पाँच सौ रुपये का लोन कैसे ले? दोस्तों, बहुत सारे लोग यहाँ पर जो है कमेंट कर रहे थे, जो मेरा वीडियोस देखते हैं वो कमेंट कर रहे थे कि सर एक ऐसा एप्लीकेशन बताइए जहाँ पर मुझे पाँच सौ हज़ार रुपये का छोटा अमाउंट का लोन तुरंत मिल जाए। तो कोई बात नहीं, मैं आप लोगों के लिए एक नया लोन एप्लीकेशन लेके आ चुका हूँ, जहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे यहाँ पर इंस्टेंट अभी पाँच सौ रुपये का लोन मिल भी चुका है अप्रूवल, जिसको मैं अभी कंटिन्यू पे क्लिक करके डायरेक्टली बैंक में ले सकता हूँ। और ये जो लोन अमाउंट है वो तुरंत यहाँ पर जो है तुरंत इंस्टेंट अप्रूवल मिल जाता है और बैंक में ट्रांसफर भी हो जाता है। तो अगर आप भी एक छोटा अमाउंट लेना चाहते हैं, जैसे कि आपको पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार रुपये का लोन लेना है, तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं। इस वीडियो को आपको पूरा वॉच करना है। मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आपको पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार रुपये का लोन हंड्रेड परसेंट अप्रूवल के साथ लेना है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आगे जानते हैं।
तो देखिए, सबसे पहली बात, यहाँ पर आपको लोन लेने के लिए सबसे पहले आपको एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा। एप्लीकेशन का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दे दिया है, उस पर क्लिक करके आप इंस्टॉल करेंगे और उसके बाद मोबाइल नंबर डाल के अकाउंट बना लेंगे। अब देखिए, जब आप एप्लीकेशन में अकाउंट बना लेंगे, आपका एप्लीकेशन का इंटरफेस कुछ इस प्रकार से आएगा। यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिल जाता है अप्लाई नाउ का, जो कि आप लोन अप्लाई कर सकते हैं। उससे पहले आपको एक काम कर लेना है जिससे आपको लोन मिलने में और आसानी होगा। इसके लिए आपको ऊपर में ऑप्शन मिलेगा प्रोफाइल का, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है प्रमोशन का, प्रमोशन के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको मैंने एक प्रमोशन कोड दे रखा है, जो कि आप स्क्रीन के साइड स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। यह प्रमोशन कोड आपको यहाँ पर डाल देना है। देन प्रमोशन कोड डालने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पर अप्लाई कोड का, अप्लाई कोड पे क्लिक करके वह प्रमोशन कोड डाल के आपको अप्लाई कर देना है, जिससे आपको लोन मिलने में और आसानी होगा। देन उसके बाद अप्लाई कोड करने के बाद आपको बैक आना है। अब देखिए आपको आप जो है लोन के लिए अप्लाई करना है, इसके लिए आपको ऑप्शन मिलेगा अप्लाई नाउ का, इसके ऊपर क्लिक। अब देखिए ये जो एप्लीकेशन है यहाँ से आपको पाँच सौ रुपये से लेकर पैंसठ हज़ार रुपये तक का इंस्टेंट अप्रूवल लोन प्रोवाइड किया जाता है, जो कि आप यहाँ पर लाइव देख सकते हैं। यहाँ पर आपको जो लोन प्रोवाइड किया जाता है वो लोएस्ट इंटरेस्ट पर, कोई भी हिडन चार्ज आपको नहीं देना पड़ेगा और लोएस्ट इंटरेस्ट पर लोन दिया जाएगा। साथ ही साथ आपका लोन डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा, कहीं पर भी आपको जाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है स्टार्ट योर लोन एप्लीकेशन का, इसके ऊपर क्लिक। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना आइडेंटिटी टाइप सेलेक्ट करना होता है। इसके लिए आपको आइडेंटिटी टाइप पे क्लिक करके जिससे आप केवाईसी को कंप्लीट करना चाहते हैं, Aadhaar card, voter ID card, वो आप सिलेक्ट करेंगे। और उसके बाद ऑप्शन मिल जाता है नीचे कंटिन्यू का, कंटिन्यू के ऊपर आप क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर दूं पहले ही, यहाँ पर आपको अब जो है तीन डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। पहला आपका पैन कार्ड, उसके बाद आधार कार्ड और उसके बाद एक सेल्फी आपको अपलोड करना होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको मेंशन किया गया है जो कि आप रीड कर सकते हैं। नीचे ऑप्शन मिलता है नेक्स्ट का, नेक्स्ट के ऊपर आप क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर आपको बताया गया है कि आपको अपने आधार कार्ड का फ्रंट साइड का फोटो अपलोड करना है, उसके बाद बैक साइड का फोटो यहाँ पर अपलोड करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको अपने पैन कार्ड का फोटो अपलोड करना है, देन सेल्फी अपलोड करना है। तो इसके लिए आपको देखिए नॉर्मल बात है, यहाँ पर आपका जो आधार कार्ड है वो आपको ले आना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर ले रखा है। ठीक है, और उसके बाद अपने आधार कार्ड का फोटो, दोनों साइड का फोटो अपलोड कर देना है, पैन कार्ड पैन कार्ड का फोटो अपलोड कर देना है और एक सेल्फी अपलोड करके केवाईसी को सक्सेसफुली कंप्लीट कर लेना है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं अपना डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लेता हूँ।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप जैसे अपना पैन कार्ड, आधार कार्ड और यहाँ पर सेल्फी अपलोड कर लेंगे, आपके आधार कार्ड से आपका जो डिटेल्स है वो डिटेक्ट कर लिया जाएगा। आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर आपको अपना डिटेल्स को चेक करने के बाद आपको यहाँ पर अपना डिटेल्स को सबमिट कर देना है।
अब देखिए यहाँ पर आपको एक loan approval दिया जाएगा जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। मुझे यहाँ पर पाँच सौ रुपये का अप्रूवल दिया जा रहा है। मेरे पैन कार्ड पर कोई भी यहाँ पर जो है सिविल वगैरह नहीं है, पैन कार्ड पर सिविल जीरो है, फिर भी मुझे यहाँ पर ऑफर किया गया है पाँच सौ रुपये का लोन। अगर आप भी छोटा अमाउंट लेना चाहते हैं बिना सिविल के पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार रुपये का लोन लेना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं। आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको एक ऑप्शन मिलेगा नीचे कंटिन्यू का, कंटिन्यू के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट लोन टर्म्स का। इसके ऊपर क्लिक करके आप कितने दिनों के लिए लोन को लेना चाहते हैं, इकतीस दिनों के लिए या बासठ दिनों के लिए, वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर मैं इकतीस दिनों के लिए कर लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पर अगर मैं आपको थोड़ा डिटेल्स में बता देता हूँ कि पाँच सौ रुपये के अमाउंट में मुझे कितना यहाँ पर जो है इंटरेस्ट और कितना प्रोसेसिंग फ़ी जीएसटी देना पड़ेगा, क्योंकि आपके साथ बाद में ताकि जो है यहाँ पर धोखा ना हो। देखिए यहाँ पर जो है प्रोसेसिंग फ़ी और जीएसटी मुझे बावन रुपये देना होगा। मेरे अकाउंट में जो अमाउंट ट्रांसफ़र किया जाएगा वो किया जाएगा चार सौ आठ चौलीस रुपये और मुझे इंटरेस्ट देना पड़ेगा अठारह रुपये का। टोटल मुझे रिपेमेंट करना होगा पाँच सौ अठारह रुपये, यानी कि पाँच सौ रुपये का loan approval होगा, जिसमें से मुझे प्रोसेसिंग फ़ी और जीएसटी काटने के बाद चार सौ अड़चालीस रुपये मेरे बैंक में ट्रांसफ़र किया जाएगा और उसके बाद यहाँ पर मुझे इंटरेस्ट भी अठारह रुपये का पेमेंट करना होगा। टोटल जो ड्यू अमाउंट रहेगा मेरा वो पाँच सौ अठारह रुपये इकतीस दिनों के बाद मुझे रिपेमेंट करना है। तो यहाँ पर आपका जो लोन अमाउंट है, इस अमाउंट को बैंक में लेने के लिए नीचे ऑप्शन मिल जाएगा कंटिन्यू का, कंटिन्यू पे क्लिक। अब यहाँ पर आपको अपना बैंक अकाउंट को ऐड कर लेना है। मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपको मैं फिर से यहाँ पर आप अपना बैंक अकाउंट का नाम डालेंगे यहाँ पर, ठीक है। सबसे पहले किस बैंक में आपका अकाउंट है वो बैंक आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है, जैसे कि आपका जिस भी बैंक में अकाउंट है, bank of India, bank of Baroda, जिस भी बैंक में अकाउंट है वो बैंक सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आप अपना अकाउंट नंबर डालेंगे, बैंक अकाउंट नंबर, और सबमिट पे क्लिक करके अब देखिए यहाँ पर आप जैसे अपना एप्लीकेशन सबमिट कर देंगे, आपका लोन यहाँ पर जो है सबमिट हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ रहेगा thank you for applying for a loan. यहाँ पर मेरा जो है loan approval मुझे मिल चुका है और यहाँ पर बताया गया है बारह घंटे के अंदर आपका जो लोन अमाउंट है वो बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। लेकिन रियलिटी बताऊँ तो यहाँ पर बारह घंटे का टाइम नहीं लगता है, करीब तीन से चार घंटे के अंदर लोन अमाउंट बैंक में आ जाता है और यहाँ पर जो डिसबर्सल अमाउंट है वही आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होगा। जैसे कि मेरा डिसबर्सल अमाउंट चार सौ आठ रुपये है और यहाँ पर चार सौ अड़चालीस रुपये का अमाउंट चार पाँच घंटे के अंदर मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो अगर आप यहाँ पर छोटा अमाउंट लेना चाहते हैं, जैसे कि पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार रुपये का लोन लेना चाहते हैं, और अगर आपको यहाँ पर किसी भी एप्लीकेशन से लोन नहीं मिल पा रहा है, आपका सिविल ठीक नहीं है, तो इस एप्लीकेशन को आप ट्राई कीजिए। आपको यहाँ पर जो है हंड्रेड परसेंट अप्रूवल के साथ लोन प्रोवाइड किया जाता है, instant personal loan दिया जाता है। इस एप्लीकेशन का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, कमेंट बॉक्स में भी दे दिया है। उस पर क्लिक करके एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए, मोबाइल नंबर डाल के अकाउंट बनाइए। उसके बाद यहाँ पर प्रमोशन कोड को आपको अप्लाई करना ही है, जिसके थ्रू आपको लोन यहाँ पर जो है मिलने में आसानी होगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपको अपना डिटेल्स डालकर केवाईसी वगैरह कंप्लीट करके लोन को अप्लाई कर लेना है। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।